नमस्कार, Market This Week में आप सभी का स्वागत है। मैं हूं अरुण शर्मा। हर सप्ताह हम ये शो आपके लिए लेकर के आते हैं ताकि आप अपने शेयर बाजार से जुड़ी हुई उलझनों को सुलझा सकें। हमने देखा कि पिछले लगभग एक सप्ताह के अंदर जो बजट रैली है उसकी शुरुआत हो चुकी है और जो निफ्टी है वो छियासी सौ के स्तर को पार कर चुका है और यही सूरत हाल सेंसेक्स में भी देखने को मिल रहा है। उम्मीदें कई ज्यादा हैं इस बार शेयर बाजार को कि किस तरह का बजट निकल करके आता है। तो कह सकते हैं कि बजट रैली की जो शुरुआत हुई है तो उम्मीदें भी काफी ज्यादा बंधती चली जा रही हैं। लेकिन इसी बीच कई सारे इंडिकेटर्स भी जो कि बाजार की दिशा को तय कर रहे हैं, गार को लेकर के कई सारी बातें सामने आ रही हैं, तो वही दूसरी तरफ रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया की जो मौद्रिक नीति आएगी उससे भी काफी उम्मीदें बंधती चली जा रही हैं। इन तमाम जो इंडिकेटर्स जो बाजार को मिल रहे हैं इस समय में, आपके क्या जो रणनीति होनी चाहिए इस समय पर, आप किस तरह से अपने पोर्टफोलियो को बनाएं, जिन स्टॉक्स को आपने लिया हुआ है उसका चयन सही है या नहीं है, इन तमाम मुद्दों पर बातचीत करने के लिए और आपकी तमाम उलझनों को सुलझाने के लिए हमारे साथ आज स्टूडियो में मौजूद है बाजार विशेषज्ञ रवि। स्वागत है रवि आपका। और तो आपके लिए अगले आधे घंटे के लिए दो हॉटलाइन नंबर खोल दिए गए हैं जिस पर आप कॉल करके सीधे हमारे बाजार विशेषज्ञ के साथ बातचीत कर सकते हैं। दोनों नंबर हैं शून्य एक एक दो तीन शून्य नौ सात छह छह तीन और दूसरा नंबर है दो तीन तीन आठ छह छह आठ दो। अगर आप दिल्ली के बाहर से कॉल कर रहे हैं तो शून्य एक एक लगाना ना भूलें। साथ ही साथ अगर आप कॉल कर रहे हैं तो अपने टेलीविजन सेट के जो आवाज़ है उसे बिल्कुल म्यूट कर दें या बिल्कुल बंद कर दें और उसके बाद सवाल पूछें ताकि आपकी जो आवाज़ है हमारे पास तक स्पष्ट तरीके तक पहुंच सके। तो चलिए सवाल जवाब का सिलसिला शुरू करते हैं, लेकिन उससे पहले चर्चा कर लेते हैं। रवि, आ, समझने की कोशिश करेंगे बजट से आखिर बाजार क्या कुछ उम्मीद कर रहा है, क्या एक्सपेक्टेशन है। हम एक बुल रन तो देख रहे हैं, एक बजट रैली की शुरुआत हो गई है, लेकिन बाजार आखिर क्या कुछ चाहेगा इस बार वित्त मंत्री अरुण जेटली से?
देखिए, इसी एक्सपेक्टेशन में मुझे लग रहा है कि मार्केट में काफ़ी अच्छी रैली देखने को मिल चुकी है। जो एक डीमोनेटाइजेशन के बाद एक ये था कि मार्केट में काफ़ी हद तक करेक्शन देखने को मिला था, अगर वहाँ से भी आप देखें तो मार्केट में कम से कम 10 से 12 प्रतिशत तक की रैली देखने को मिल चुकी है, जो कि एक बहुत बड़ा फैक्टर है। यहाँ पर बजट से पहले मैं थोड़ा सा लोगों को ये बताना चाहूँगा कि बजट तो एक है ही है और उम्मीदें तो हमेशा वित्त मंत्री से रहती हैं कि कुछ ऐसे लुभावने भी मिलें, कुछ अच्छे भी मिलें जिससे उनका पैसा बढ़ पाए। तो मैं समझता हूं कि बजट से एक्सपेक्टेशन इस समय काफ़ी ज़्यादा है, इंडस्ट्री वाइज हम धीरे धीरे चर्चा करेंगे, लेकिन उससे पहले एक फैक्टर मैं आपको बताना चाहूँगा। पहला ये नोट कर लें कि बजट के साथ में और क्या-क्या इवेंट हैं। अगर आप 30 को तारीख, 31 तारीख को देखें तो इकोनॉमिक सर्वे है जो बजट से पहले आता है, जिसमें कि काफ़ी हद तक जो है वो चीज़ें क्लियर हो जाती हैं लोगों को और उससे भी एक अंदाज़ा मिलता है। दूसरी तरफ है बजट 1 तारीख को है, उसके साथ में एक इंटरनेशनल जो इवेंट है, खासतौर से हम जो फेड को देख रहे हैं कि वो अपने इंटरेस्ट रेट को इंक्रीज़ करेगा, उसकी भी मीटिंग 31 और 1 तारीख को है, तो वो एक इम्पॉर्टेंट है जो मार्केट से रिलेटेड है। उसके बाद अगर आप देखें तो हमारे यहाँ की पॉलिसी, आरबीआई पॉलिसी वो भी है और साथ में 11 मार्च 13 मार्च तक इलेक्शंस के रिजल्ट आने हैं।
जी।
तो ये पांच ऐसी हैं चीज़ें जिसको देख करके फंडामेंटल पे यहाँ पर बिहेवियर देखने को मिलेगा। इमीडिएट बेसिस पे ज़रूर है कि बजट से उम्मीदें ज़्यादा हैं और मार्केट ने उस उम्मीद को पूरी तरह से सलाम करते हुए ये तेज़ी आपको देखने को मिल रही है।
जी। बिल्कुल रवि, और इसी बीच हमारे साथ जो कॉलर्स है वो अब जुड़ना शुरू हो चुके हैं। हमारे साथ करनाल से एक कॉलर हैं, उनसे बात कर लेते हैं। नमस्कार सर, क्या नाम है आपका? आप अपना
सर मैं कुलदीप बोल रहा हूँ मैं।
जी कुलदीप, अपना सवाल कर सकते हैं आप।
सर सवाल ये है अभी महंगाई दिन पर दिन बढ़ रही है, बढ़ जा रही है, तो लेकिन क्योंकि किसान, किसान के लिए तो कुछ भी नहीं की, किया जा रहा है, फसल वहीं की वहीं है, खर्चे बहुत हम हर चीज के ऊपर बढ़ता जा रहा है, तो किसान तो हर पा, हर पासे मर रहा है। हाँ
नहीं कुलदीप, लेकिन एक बात आपसे समझना चाहेंगे, शेयर बाजार के अगर परिप्रेक्ष्य में बात करने की कोशिश करें तो क्या शेयर बाजार से जुड़ा कोई सवाल है या फिर आप एक मैक्रो इकोनॉमिक पिक्चर ही समझना चाहते हैं इस समय पर?
सर शेयर मार्केट में देखो हर चीज में महंगाई है, हर चीज में आगे तो आगे देखो बाजार में क्या दाम होते हैं हर चीज के ऊपर, इसके लिए कुछ ना कुछ तो सरकार को कदम उठाना चाहिए ना।
सरकार को कदम उठाना चाहिए, लेकिन मैं आपको बता दूं कुलदीप के कई सारे कदम उठाए गए हैं जिससे कि किसानों को राहत दी जा सके, जिसके अंदर जैसे आपने विमुद्रीकरण का जब दौर था तब भी किसानों को काफी राहत दी गई थी रबी की फसल को खरीदने के लिए। कोऑपरेटिव जो बैंक्स है उन तक भी राशि मुहैया कराई गई थी ताकि वो आसानी से फसल खरीद सके, ऋण ले सके, नाबार्ड बढ़ चढ़ करके आगे आए। ये कई सारे कदम उठाए गए हैं। लेकिन रवि, अगर आप हाईलाइट कर सके जो एग्रीकल्चर सेक्टर पे इस, इसी को लेकर के बात कर लेते हैं कि कृषि क्षेत्र को बढ़ावा देने के लिए सरकार के क्या कुछ कदम है और इसको आप स्टॉक से भी जोड़ सके। शेयर बाजार भी कहीं ना कहीं इस चीज को देखेगा कि एग्रीकल्चर सेक्टर की ग्रोथ किस तरह से निकल करके आती है। मानसून जाहिर सी बात है काफी अच्छा रहा है इस बार, तो इस चीज को आप किस तरह से एनालाइज करते हैं?
जी बहुत अच्छी अच्छा क्वेश्चन है, मैं समझता हूँ इनका, क्योंकि ये मुझे क्लियर है कि ये किसान भाई हैं और काफ़ी हद तक अपनी क्वेरी सॉल्व कराना चाहते हैं।
हम्म। हम्म। हम्म।
देखिए, पहली बात है कि आपको अरुण जी ने काफ़ी हद तक बता दिया है, लेकिन मैं थोड़ा सा आपको ये गैप दूँ कि पहले आप जब अपनी जो फसल थी वो जब आप मार्केट में बेचने जाते थे तो आप ज़्यादातर बिचौलियों को बेच देते थे। सरकार ने मंडी में ये रूल अब कर दिया है कि लाइसेंस लेना पड़ेगा फसल खरीदने के लिए और दूसरी तरफ सही मूल्य आपको जो मिनिमम एमएसपी प्राइस है वो आपको मिलेगा, तो इसके लिए काफ़ी हद तक जोर दिया गया है।
हम्म।
दूसरी तरफ अगर आप देखें, जैसे आप एग्रीकल्चर में अगर देखें तो जिस तरीके से मानसून हुआ है, बम्पर क्रॉप हुआ है, लेकिन सरकार ने साथ में एमएसपी पे प्राइसेस पे जोर दिया है कि एमएसपी प्राइसेस काफ़ी कमोडिटीज़ के इंक्रीज किए हैं, जिससे कि किसान भाई बहनों को कभी नुकसान ना हो।
जी। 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 बिल्कुल।
पहली बात है। दूसरी बात है कि आप अगर स्टॉक मार्केट में देखते हैं तो चाहे दीपक फर्टिलाइजर हो या एग्रीकल्चर के स्टॉक्स से रिलेटेड जितने भी हैं उन स्टॉक्स में देखिए तो रैली जो है वो 8 से 10 परसेंट तक रिटर्न बढ़ चुका है, यानी कि तेजी आ चुकी है।
जी।
तो इस बार के बजट में मुझे लगता है कि खासतौर से पॉपुलिस्ट बजट हो ना हो वो मुझे नहीं पता, लेकिन ये जरूर है कि एग्रीकल्चर सेक्टर के लिए कुछ ना कुछ ऐसा देखने को मिलेगा जिससे मुझे लगता है इनके चेहरे पे वापस स्माइल दिखेगी।
जी। रौनक आएगी, क्योंकि सरकार का फोकस भी यही है कि पर ड्रॉप हो मोर क्रॉप हो, यानी कि जितना क्रॉप को पानी चाहिए जिस पे लगातार सरकार फोकस कर रही है, उससे ज़्यादा कहीं बम्पर क्रॉप हो तो इस पे भी सरकार का फोकस है। और कई सारे ऐसे कदम सरकार ने उठाए हैं, डिजिटलाइज करने की बात कही जा रही है, जो मंडीज है, ई मंडीज की शुरुआत हो चुकी है, तो इस तरह से कई सारे कदम सरकार इस समय पर उठा रही है। चलिए इसी बीच हमारे साथ राकेश जुड़ रहे हैं बड़ौदा से। राकेश, स्वागत है आपका Market This Week में। क्या सवाल है आपका?
Thank you. मेरा सवाल ये है कि आप यहाँ से मार्केट को कितना ऊपर देखते हैं?
आ, क्या आ, राकेश आपने निवेश किया हुआ है या आप आ, क्या ऑप्शंस खरीदे या फिर स्पॉट पे आपने स्टॉक्स खरीदे?
जी, मैंने निवेश किया हुआ है। नहीं नहीं, मैं तो इक्विटी ही परचेज करता हूँ।
अच्छा, आप इक्विटीज में ही खरीदते हैं। तो चलिए ठीक है, समझने की कोशिश करते हैं। आ, कितना मतलब ये तो हर किसी के ऊपर, ये तो ये तो काफी पॉजिटिव लग रहा है राकेश कि यहाँ से बाजार कितना और ऊपर जाएगा, तो कितना हेडरूम आपको दिख रहा है यहाँ पे?
देखिए, मैं पर्टिकुलर इन्होंने शेयर का नाम नहीं लिया तो इसका मतलब है कि इंडेक्स के बारे में मैं बताता हूं जिससे सबको क्लियर हो जाएगा।
जी जी
अगर इंडेक्स में आप बीएसई इंडेक्स देखते हैं तो मैं अभी समझता हूं कि इसमें जो तेजी है वो एक बार 28,300 से 400 तक, यानी कि यहाँ से कम से कम 2 से 2.5 प्रतिशत तक की तेजी तो इमीडिएट बेसिस पे आपको देखने को मिलेगी।
ठीक है,
दूसरी तरफ अगर आप बजट से पहले बिल्कुल, और निफ्टी की जहां तक बात कर रहे हैं तो अभी निफ्टी का जो रेट है वो है छियासी सौ इकतालीस रुपये, यानी आठ हज़ार छः सौ इकतालीस रुपये।
ये आप बजट से पहले बता रहे हैं, ठीक है।
तो मैं समझता हूं कि अभी एक बार मार्केट में मोमेंटम है तो उसको देखते हुए सत्तासी सौ यानी आठ हज़ार सात सौ तक के रेट आपको देखने को मिल सकते हैं। इसमें मैं बहुत छोटी सी सिंपल स्ट्रैटेजी बताता हूं। अगर आप बजट में अब तक रैली देख चुके हैं और एंजॉय कर चुके हैं तो सबसे पहला ऑप्शन ये होता है कि आप इस रैली का फ़ायदा उठाएं, अपने स्टॉक में से 50% स्टॉक पे जो मुनाफा आ रहा है आप उनको एक बार को यहाँ पर बुक कर लें और उसके बाद जब बजट की बजट की स्कीम्स आ जाएंगी, जो उसमें गिरावट होगी, फिर आपको मौका मिलेगा खरीदने के लिए। तो ये सिंपल स्ट्रैटेजी आप अप्लाई करें। मैं समझता हूँ अभी यहाँ से कम से कम ढाई से तीन परसेंट तक की तेजी और देखने को मिलेगी।
रवि, ये तो आपने काफी पॉजिटिव व्यू बताया कि जैसे निफ्टी में आपको यहाँ से कम से कम 60-70 पॉइंट की तेजी यहाँ से दिख रही है और सेंसेक्स में कम से कम 500-600 पॉइंट की यहाँ से तेजी दिख रही है। लेकिन बजट से पहले अगर कोई ऑप्शंस में कॉल या पुट खरीदना चाहे तो कौन से स्तर पर, किस स्ट्राइक प्राइस पे आपको लगता है कोई कॉल या फिर पुट लेना चाहिए? क्या इस तरह का कोई आपको लगता है स्ट्रेटेजी आप बनाएंगे बजट तक की? क्योंकि जितने इंडिकेटर्स आप एनालाइज कर रहे हैं उसको देखते हुए क्या लगता है डी डे जब होगा, जब बजट वाला दिन होगा, उस दिन कौन सा कॉल चलेगा या फिर कौन सा पुट चलेगा?
देखिए, मैं एक सेफ इन्वेस्टर के पॉइंट ऑफ व्यू से सोचता हूं तो मैं आपको कहूंगा कि आप मार्केट में रिस्क मत लीजिए बिल्कुल भी।
ठीक है
बजट में क्या आता है क्या नहीं आता अभी आप उसको छोड़ के हेज स्ट्रेटजी डालिए। और अगर आप ट्रेंड खेलना चाहते हैं, यानी कि अगर आप तेजी खेलना चाहते हैं, तो मैं समझता हूं आप सत्तासी सौ, सत्तासी सौ पचास के कॉल को आप खरीद सकते हैं, पहला। दूसरी तरफ है कि आप चाहते हैं कि मार्केट में हेज ना हेज रहूं मैं, नीचे भी गिर जाए तो मुझे फ़ायदा हो लेकिन ऊपर भी जाए तो मुझे फ़ायदा हो, नुकसान ना हो, तो ऊपर और नीचे दोनों को एंजॉय करने के लिए आप सत्तासी सौ का कॉल और पुट दोनों खरीद लीजिए।
जी जी। ठीक है,
अगर आप दोनों खरीद लेते हैं तो मार्केट में जो उछाल होगा, जो उतार या चढ़ाव अगर आता है तो आपको जो एक कॉल आप खरीदेंगे उसमें आपको या तो मुनाफा मिलेगा, जो पुट है उसमें थोड़ा नुकसान होगा, लेकिन अगर आप दोनों को समराइज करेंगे तो आपका मुनाफा एक तरफ ज़्यादा होगा, तो ये फायदा आपको मिल सकता है।
उसका फायदा तो होगा जी, ज्यादा ही होगा।
आप इस तरीके की हेज स्ट्रेटजी।
रवि, आपने स्ट्रेटेजी बहुत अच्छी बताई कि जहां कॉल खरीद रहे हैं उसी का पुट खरीद लें, तो जो आपका प्रॉफिट है, क्योंकि अगर आप इसको हेज कर रहे हैं एक तरह से, तो प्रॉफिट आपका कहीं ना कहीं पॉजिटिव ही रहेगा, वो नेगेटिव साइड में आपका जो गेन होगा वो नहीं जाएगा। तो एक अच्छी स्ट्रेटेजी, सत्तासी सौ पचास का कहना है आप कॉल खरीद लीजिए और उसी लेवल पे आप पुट खरीद लीजिए, ताकि अगर मार्केट वहां से गिरता भी है तो आपको इतना नुकसान नहीं होगा, अगर ऊपर जाता है तो, तो आपको फायदा होना तय है एक तरह से। चलिए, इसी बीच हमारे साथ मयंक जुड़ रहा है लखनऊ से। मयंक, आप अपना सवाल कर सकते हैं।
सर मैं ये पूछना चाह रहा था कि बैंकिंग सेक्टर में इसमें क्या ग्रोथ दिख रही है, क्या इसमें मैं इक्विटी में परचेज कर सकता हूँ?
और मयंक, कोई स्पेसिफिक बैंक्स या प्राइवेट सेक्टर, पीएसयू बैंक्स कोई आपकी पर्सनल पसंद है, या फिर आप ओवरऑल बैंकिंग सेक्टर पर अपनी राय चाहते हैं यहाँ पे?
प्राइवेट सेक्टर बैंक्स पे मेरी प्रायोरिटी ज़्यादा रहती है।
ठीक है, आपने कुछ खुद शॉर्टलिस्ट किए हैं मयंक, कोई स्टॉक्स आपने खुद रिसर्च से?
जी I C I C I, H D F C.
ठीक है, चलिए जान लेते हैं। मौद्रिक नीति भी आने वाली, लेकिन ये तो बिग प्लेयर्स हैं, आईसीआईसीआई बैंक, एचडीएफसी, कई छोटे बैंक भी आजकल देख रहे हैं काफी अच्छा रनअप दिखा रहा है। Yes Bank for that matter, IndusInd Bank for that matter, RBL Bank for that matter, अच्छे खासे क्वार्टर नंबर उसने पेश किए हैं। इस बीच में बैंक्स, स्पेसिफिकली प्राइवेट बैंक्स में क्या स्ट्रेटेजी हो? जो बिग बॉयज है उसके साथ जाएंगे या फिर जो मिड कैप काउंटर्स है, छोटे बैंक्स है, उसमें आपको कहीं ना कहीं स्कोप दिख रहा है अब?
अरुण जी, मैं फिर से बोलूँगा, स्मार्ट इन्वेस्टर के लिए बेटर है कि वो मिक्स स्ट्रैटेजी बनाए।
ठीक है,
मिक्स स्ट्रैटेजी का मतलब है आप बड़े बैंक में जो तेजी आए उसका भी इंजॉय करें, और जो छोटे बैंक हैं जिनकी ग्रोथ आगे बिजनेस बढ़ने वाला है, क्योंकि डीमोनेटाइजेशन के बाद जो फंड आया है वो अब आगे की ग्रोथ बैंक की डिसाइड करेगा।
ठीक है, हम्म
पूरी तरह से हमारी सरकार जो है वो ये चाहती है कि डिजिटल हो जाए, तो उसका फायदा बैंकिंग सेक्टर, फाइनेंशियल सेक्टर को सबसे पहले देखने को मिलेगा।
हम्म
पर्टिकुलर इन्होंने स्टॉक की बात की है तो मैं इन्हें दो तीन स्टॉक बताना चाहूँगा। अगर आप स्टॉक देखना चाहते हो तो एक सिटी यूनियन बैंक है जो कि इस समय अस्सी रुपये के पास है, मुझे लगता है इसको खरीदना चाहिए। डीसीबी बैंक है और साथ में अगर आप देखें तो फेडरल बैंक, ये तीन बैंक का जो ग्रोथ है वो बहुत अच्छा है। पीछे भी अगर रिटर्न देखें तो काफ़ी अच्छी रिटर्न्स इनमें देखने को मिली है। तो छोटे मैंने स्टॉक दिए हैं, बड़े स्टॉक्स आपने चूज ही किए हैं, आपने आईसीआईसीआई बैंक खुद ही बताया है। तो मैं समझता हूं कि आप बड़े के साथ में आप अपने पोर्टफोलियो में ये तीन छोटे बैंक भी ऐड करें, जिससे कि आपको सीधा मुनाफा मार्केट का देखने को मिले।
रवि, ये पैसा डिवाइड कैसे करें? मान लीजिए सौ रुपए इनके पास है तो कितना ही छोटे बैंक जो तीन आपने पता है इसमें लगा है, बड़े बैंक यानी बिग बॉयज में कितना पैसा लगा है, रेशियो किस तरह से आप डिसाइड करेंगे?
आ, बिल्कुल अरुण जी, आपने सही क्वेश्चन पूछा। ये ज़रूरी होता है कि सही इन्वेस्टमेंट कहाँ पे करें और कितना करें।
हम्म।
देखिए, अगर आपके पास सौ रुपए हैं तो मैं कहूँगा कि आप 25 से 25 25 रुपए जो है वो सीधे सीधे आप जो आईसीआईसीआई और एचडीएफसी बैंक आपने चूज़ किया आप उसमें लगाएं। बाकी जो तीन बैंक हैं आप उनमें पंद्रह रुपये पंद्रह रुपये करके और एक में बीस रुपये, इस तरीके से आप डिवीज़न कर लें। नहीं तो आप जो पचास रुपये बचता है उसको आप तीन से डिवाइड करके आप उन शेयर्स को कर सकते हैं। लेकिन ये तीनों बैंक में अगर मैं पूछेंगे तो मुझे लगता है डीसीबी बैंक के ज़्यादा अच्छे हैं, तो आप उसको बीस रुपये का परचेस करिए। बाकी सिटी यूनियन बैंक को आप पंद्रह रुपये के हिसाब से परचेस करें, ज़्यादा अच्छा है।
जी, तो बिग बॉयज में भी पैसा लगाइए जो कि बैंकिंग सेक्टर के हैं, ना कि आईसीआईसीआई बैंक, एचडीएफसी बैंक ये दिग्गज कहे जाते हैं, ब्लू चिप काउंटर्स कहे जाते हैं, लेकिन जो मिड कैप या स्मॉल कैप बैंक्स हैं इसमें भी अच्छे खासे रिटर्न यहाँ पे आपको दिखाई देंगे, क्योंकि जिस तरह से डिजिटल हमारी इकोनॉमी हो रही है, डिजिटलाइजेशन पे जिस तरह से फोकस है सरकार का, उसका सीधा फायदा इन बैंक्स को भी होता हुआ दिखाई देगा। लेकिन इसी बीच आईपीओ की भी बात कर लेते हैं। रवि, बीएसई अपना आईपीओ लेकर के आया, इक्यावन गुना सब्सक्राइब होता हुआ दिखाई दिया। चलिए, जिन लोग को ये आईपीओ मिल जाता है उनके लिए अच्छी बात है या नहीं वो तो नहीं पता, लेकिन जो लोग इस बस को मिस कर गए हैं उनकी क्या स्ट्रेटेजी होनी चाहिए, क्योंकि एक तरह का जो एक्सचेंज आ रहा है, लिस्ट हो रहा है, एमसीएक्स के बाद ये दूसरा एक तरह से एक्सचेंज है, इसमें क्या कुछ स्ट्रेटेजी होनी चाहिए जो लोग अगर आईपीओ की बस को मिस कर जाते हैं?
देखिए, मैं बहुत छोटी सी एक स्ट्रैटेजी बताना चाहूँगा अरुण जी, क्योंकि आईपीओ मार्केट में लोग लगाते हैं और अच्छा मुनाफा देखते हैं लेकिन बुक नहीं कर पाते हैं, इसलिए मैं थोड़ा सा बताना चाहूँगा। देखिए, जिन लोगों ने आईपीओ में लगाया पहले उनके लिए, अगर आपने बीएसई के आईपीओ में पैसा लगाया है और आपको शेयर अलॉटमेंट आ जाता है, सपोज करिए कि आपको पचास शेयर अलॉटमेंट में आता है, तो सबसे बढ़िया बात होती है कि मार्केट अगर तेजी की तरफ खुल जाता है तो पच्चीस शेयर इमीडिएट बेसिस पे उसको बेच दीजिए और पैसा निकाल लीजिए।
हम्म। हम्म।
अगर मार्केट में करेक्शन आता है तो आप पच्चीस रुपए फिर से आप इन्वेस्टमेंट करने के लायक रहते हैं और आप कर सकते हैं।
हम्म।
दूसरी तरफ है, अगर मार्केट में ऊपर जाता रहता है तो जो आपने जब आपने पच्चीस शेयर बेचे थे उस शेयर को लिख लीजिए, जिस दिन उस प्राइस के तीन दिन नीचे बंद हो जाए आप अपने स्टॉक को काट दीजिए, आपका मुनाफा कभी कोई भी नहीं ले जा सकता।
हम्म।
पहला स्ट्रैटेजी।
हम्म।
दूसरी, आपने कहा जिन लोगों ने ट्रेन मिस कर दी है उनके लिए बेटर है अभी फिलहाल बजट के बाद फिर से एक बार मार्केट में जो डीप एक प्रॉफिट बुकिंग हावी होगी उस जो करेक्शन में होगा तो वापस से DD News देखिए, आपको फिर से स्टॉक का सजेशन मिलेगा।
चलिए, उम्मीद करते हैं स्ट्रेटेजी जो रवि ने आपको बताई है ये आपके काम आएगी जो बीएसई के आईपीओ के लिए है। चलिए, इस बीच हमारे साथ भाईलाल जुड़ रहे हैं मुंबई से। आ, स्वागत है भाईलाल जी, क्या सवाल है आपका?
इंफोसिस नीचे आ रहा है, अब गुजरात अंबुजा लिया हुआ है टू थर्टी पे।
एक इंफोसिस की बात की, दूसरा आपने अंबुजा के बारे में बताया,
हाँ, अंबुजा सीमेंट और Hindustan Hyderabad industrial H I L.
किस भाव पे आपने लिया हुआ है अंबुजा? Infosys आपने लिया हुआ है या फिर आपको लेना है?
हाँ, लिया हुआ है।
किस भाव पर?
Nine thirty
930 पर आपने इन्फोसिस लिया हुआ है। अंबुजा किस भाव पे लिया हुआ है आपने?
two twenty.
ठीक है, और तीसरा कौन सा स्टॉक बताया आपने?
Hyderabad industrial H I L
ठीक है, ये किस भाव पर है आपके पास?
six eighty.
ठीक है ना, आसपास जो करंट भाव है उसी के आसपास आपका भाव है। अ, कितना लंबा रुक सकते हैं तीनों ही काउंटर्स में भाईलाल जी आप?
दो महीना।
दो महीने, यानी कि एक तरह से ट्रेडिंग स्ट्रैटेजी इनकी है। चलिए चेक ले लेते हैं। शुक्रिया भाईलाल जी, आपने कॉल किया। रवि से, से जान लेते हैं।
और एक दूसरा प्रश्न है,
जी,
सरकार बार बार ऑक्ट्राय ये अपना पेट्रोल डीजल के भाव बढ़ा है, वो थोड़ा कम होना चाहिए।
किसका भाव आपने बताया?
पेट्रोल डीजल के भाव बहुत बढ़ा रहे हर साइड में पेट्रोल का भाव बढ़ रहे तो हमारा बजट सब कम हो जाता है, भाव बढ़ जाते हैं सब चीज़ का।
वो वो सरकार के भाईलाल जी, पेट्रोल ऐसी कमोडिटी जो कि डीरेगुलेटेड है। भाईलाल जी, पेट्रोल ऐसी कमोडिटी जो कि डीरेगुलेटेड, यानी कि जो ऑयल मार्केटिंग कंपनीज होती हैं वो कच्चे तेल के भाव को देख करके ही।
ये सरकार ड्यूटी कम करे ना, सरकार ड्यूटी भी इतना कैश का फ़ायदा हुआ, मनी का फ़ायदा हुआ, कम करे।
चलिए, मैं आपका सवाल समझ गया, मैं आपका सवाल समझ गया। चलिए आगे जानने की कोशिश करते हैं, रवि से सवाल लेने की कोशिश करते हैं। रवि, जो तीनों स्टॉक्स इन्होंने बताए हैं, किस तरह की स्ट्रेटेजी आपको लगता है इस पे होनी चाहिए?
देखिए, तीन सवाल से पहले इनको ज़्यादा जो उत्सुकता थी कि पेट्रोल के रेट बढ़ रहे हैं, उसके लिए मैं बताऊं, अगर आप शेयर मार्केट में इन्वेस्टमेंट करते हैं, पेट्रोल डीजल के रेट बढ़ रहे हैं, तो मुझे लगता है H P C L, B P C L आप इनके शेयर जरूर खरीद सकते हैं, जिससे कि पेट्रोल में जो बढ़त होगी उससे इन स्टॉक्स में मुनाफा होगा, तो आपको फ़ायदा दिख सकता है।
पेट्रोल डीजल, हाँ। हम्म हम्म
दूसरी तरफ आपने इन्फोसिस की बात करी, देखिए फंडामेंटली बहुत ही स्ट्रांग शेयर है, मैं समझता हूँ अभी आपको रखना चाहिए।
हम्म
दो महीने का आपका टारगेट है, लेकिन मैं ये बता दूँ कि आपको यहाँ से अभी तीन से पाँच परसेंट तक की रैली इस शेयर में देखने को मिल सकती। अगर मिलता है तो आपको एक बार प्रॉफिट जरूर बुक करना चाहिए।
हम्म।
दूसरा शेयर आपने बताया अंबुजा सीमेंट, इस समय 191, 92 का चल रहा है, 230 का परचेज है, अच्छा लेवल चल रहा है। आप एक बार को अगर इसमें थोड़ा सा एड ऑन यानी कि थोड़ी और खरीदारी कर सकें तो ज़्यादा अच्छा है। मुझे लगता है कि वापस से आपको 240 तक के रेट देखने को मिलेंगे। दूसरी, तीसरा जो आपने स्टॉक बताया उसमें थोड़ी सी अभी निगेटिविटी देखने को मिल रही है। मुझे लगता है कि अगर आप दो महीने का व्यू है, अगर आपके भाव से थोड़ा ऊपर आता है तो एक बार जरूर निकल जाएं, दूसरे स्टॉक्स में पैसे लगाएं। अगर आप पेट्रोल को देखते हैं तो मुझे लगता है H P C L, B P C L खरीदना ज़्यादा अच्छा है।
चलिए, तो साफ तौर पर एक स्ट्रैटेजी आते हुए अगर आप ऑयल मार्केटिंग कंपनीज में फोकस करना चाहें तो HPCL, BPCL clear cut leaders हैं इस क्षेत्र के अंदर, इसमें आप निवेश की रणनीति बना सकते हैं। चलिए, इस बीच राकेश नेगी हमारे साथ जुड़ रहे हैं चंडीगढ़ से। राकेश, स्वागत है आपका Market This Week में। क्या सवाल है आपका?
धन्यवाद सर।
नम
सर मेरा सजेशन है, जस्ट क्वेरी है Punjab national bank, bank of Baroda और सुजलॉन एनर्जी, तो इनके फ्यूचर एस्पेक्ट सर जानना चाहता हूँ।
आ, आ, राकेश, ये तीनों स्टॉक्स आपने खरीदे हुए हैं या फिर निवेश के बारे में सोच रहे हैं?
जी sir, Suzlon energy I have already three hundred shares and PNB और बैंक ऑफ बड़ौदा के बारे में मतलब खरीदना चाहता हूँ मतलब।
सुजलॉन किस भाव पे लिया हुआ है आपने?
सर सुजलॉन मैंने सर लिया एक्चुअली ट्वेंटी फोर पे था सर, अभी तो सिक्सटीन सेवेंटी पे।
सत्रह रुपए के आसपास चल रहा है।
जी।
ठीक है, जान लेते क्या कुछ करें। सुजलॉन पीएनबी और बैंक ऑफ बड़ौदा, क्या कुछ रणनीति होगी रवि? सुजलॉन डेट जब भी कम करने की खबरें आती है, डेट रिस्ट्रक्चर करता है, शेयर भागना शुरू कर देता है, फिर गिरना शुरू हो जाता है। अब 24 पे ले लिया, 17 पे फंस गए, छह रुपए का नुकसान सुजलॉन में, क्या कुछ करें?
देखिए, पहली बात है कि मैं कहूँगा कि इस तरह की जो स्पेकुलेटिव थोड़े से शेयर होते हैं उनसे थोड़ा बचना चाहिए। लेकिन आप एक सुजलॉन का अगर बिहेवियर देखें, फंडामेंटली ज़रूर अच्छा है, लेकिन अभी बहुत ज़्यादा ग्रोथ इसमें देखने को नहीं मिल रही है। अभी इस स्टॉक को देखें तो मुझे लगता है 11 से 13 रुपये का प्राइस हमेशा आप बाय के लिए रखें और वापस बुकिंग के लिए आप 19 से 20 रुपए के पास आता है तो बुक कर लें। फिलहाल आपने 24 पे खरीदा है, अगर वापस से थोड़ा सा करेक्शन है 15 रुपए के पास मिलता है तो ज़रूर खरीद लीजिएगा, जिससे कि आपका एवरेज नीचे आ जाएगा तो आपको निकलने में सुविधा होगी।
ठीक है।
दूसरा आपने स्टॉक बताया पीएनबी। देखिए पीएनबी का स्टॉक जो है वो अभी 93 रुपीज़ का चल रहा है। मुझे लगता है आपको इसको ज़रूर रखना चाहिए क्योंकि इसमें काफ़ी अच्छी रैली देखने को मिल सकती है। 120 रुपये तक का दमखम रखता है, तो मुझे लगता है कि इसको आपको अभी रखना चाहिए।
हम्म
दूसरा आपने बताया बैंक ऑफ बड़ौदा, मुझे लगता है कि bank of Baroda banking sector में आप अपने पोर्टफोलियो में शेयर और ऐड करें, कम करने की राय मेरी नहीं होगी क्योंकि आगे आने वाले टाइम पे बैंकिंग में यानी कि एक से दो महीने तक हो सकता है कंसोलिडेशन पीरियड देखने को मिले, लेकिन लॉन्ग टर्म जिसका आठ महीने छः महीने का टारगेट है उसके लिए बैंकिंग इस समय सबसे अच्छा है।
हम्म। चलिए इसी बीच हमारे साथ विनोद जुड़ रहे हैं गुजरात से। विनोद, क्या सवाल है आपका?
हाँ मैं सर पूछना चाहता हूँ कि शेयर बाज़ार में ये शेयर बाज़ार खरीदने के लिए क्या करना पड़ता है?
आपने अभी तक निवेश नहीं किया है या डीमैट अकाउंट आपका है या वो नहीं है? अभी आप बिल्कुल फ्रेश इन्वेस्टर हैं।
नहीं नहीं मैं पहली बार जुड़ा हूँ जुड़ने के लिए बोलता हूँ।
चलिए ठीक है, जान लेते हैं इस सवाल को कि शेयर बाजार में अगर निवेश करना है तो क्या कुछ करें। रवि, क्या वो स्ट्रेटेजी होगी? डीमैट कैसे खुलता है? अगर आप इन प्रक्रिया को पूरा बता सके हमारे व्यूअर विनोद को।
जी, इन्होंने ऐसा क्वेश्चन पूछा है कि जो कि जो हमारे यहाँ के 100 करोड़, 120 करोड़, 25 करोड़ लोग हैं उनको भी नॉलेज हो जाएगी।
हाँ।
पहली बात है, देखिए डीमैट अकाउंट से कंफ्यूजन मत खाइए। जब भी आपको शेयर मार्केट में इन्वेस्टमेंट करना हो तो आपको एक अकाउंट की ज़रूरत पड़ती है। जैसे आप नॉर्मल बैंक का अकाउंट खुलवाते हैं वैसे ही आप जो रजिस्टर्ड ब्रोकर हैं एनएससी बीएसई के, आप उनके यहाँ पर डीमैट अकाउंट एक खुलवाते हैं। उसका लेन देन जो है वो आप अपने अकाउंट से करते हैं, यानी कि अपने बैंकिंग अकाउंट से करते हैं। जैसे आप पैसे जो है वो अकाउंट में रखते हैं वैसे ही आप शेयर अपने अकाउंट में रखते हैं, इसलिए आपको डीमैट अकाउंट की ज़रूरत होती है, उसको डीमैट अकाउंट कहते हैं।
हम्म
और डीमैट अकाउंट खुलवाना बहुत सिंपल प्रोसेस है, पैन कार्ड कंपलसरी है और साथ में केवाईसी जो आप बैंक में फिल करते हैं सेम वही केवाईसी आपके डीमैट अकाउंट में लगती है।
हम्म
और आप डीमैट अकाउंट खुलवाते समय या शेयर ट्रेडिंग करते समय एक बात का जरूर ध्यान रखें कि जिस कंप-, जिस रजिस्टर्ड ब्रोकर के आप खुलवा रहे हैं उससे आप अपने खरीदने और बेचने की कॉस्ट जरूर पूछें और उस कॉस्ट को अगर कम आप करवा पाते हैं, निगोशिएट करते हैं तो ज़रूर करिए, क्योंकि उससे आपके मुनाफे में काफ़ी हद तक फ़ायदा और नुकसान का फ़र्क पड़ता है।
हम्म
तो आप ये सिंपल प्रक्रिया है कि आप किसी भी रजिस्टर्ड ब्रोकर के पास जा सकते हैं। आप गूगल पे अगर आप टाइप करेंगे तो आपको मिल जाएंगे, आप उनके पास जाके सिंपली डीमैट अकाउंट खुलवा सकते हैं।
जी। और जाने की ज़रूरत भी नहीं, गूगल पे टाइप कीजिए, उनका जो नंबर है उस पर कॉल कीजिए, जो एग्जीक्यूटिव है आप ही के पास, आप ही के घर पे आकर के जो भी डिटेल्स चाहिए होंगे लेकर के आपका डीमैट अकाउंट खोल देंगे और बाद में आप जो शेयर बाजार में ट्रेडिंग है वो आराम से कर सकते हैं। तो ये प्रक्रिया है डीमैट अकाउंट खोलने की और शेयर बाजार के अंदर आने की, निवेश के लिहाज से या फिर ट्रेडिंग के लिहाज से। चलिए इसी बीच बेनीलाल हमारे साथ जुड़ रहे हैं दौसा से। बेनीलाल जी स्वागत है आपका, क्या सवाल है आपका? बेनीलाल जी क्या आप तक मेरी आवाज आ रही है?
हाँ।
जी नमस्कार सर, सवाल कीजिए।
सर मैं ये पूछ रहा था कि अपना जो एफडी बैंकिंग में जो एफडी रेट है, इंटरेस्ट रेट और शेयर मार्केटिंग का, इसमें बेटर किसको चूज़ करें?
हम्म जी, ठीक है। आ, आ, इसके अलावा कोई सवाल?
इसमें एसआईपी अगर ले में तो एफडी से बेटर रहेगा क्या? एसआईपी में इन्वेस्ट करें तो।
अच्छा ये ठीक है, मैं एक चीज आपसे समझना चाहूंगा बेनीलाल जी, अभी तक आप फिक्स डिपॉजिट करवाते रहे हैं, आपने कभी म्यूचुअल फंड्स या फिर शेयर बाजार में पैसा लगाया है इससे पहले, या फिर अभी तक आप एफडी ही करवाते आए हैं?
नहीं, म्यूचुअल फंड में लगा रखा है मैंने, तो उसका जो मुझे मिल रहा है ग्यारह परसेंट करीब मिल रहा है।
जी ठीक है।
और अभी एफडी की तो बहुत स्लो डाउन हो गई थी, होती जा रही है।
अच्छा,
तो क्या ये बेटर रहेगा कि मैं एफडी से निकाल के एसआईपी में डाल दूँ पैसा?
एक और चीज, अभी आपने जो म्यूचुअल फंड खरीदा है जिसमें आपको 11% रिटर्न मिल रहा है, क्या वो इक्विटी लिंक्ड सेविंग स्कीम है, यानी कि जो टैक्स सेविंग के लिहाज से किया था वो ईएलएसएस है, या फिर केवल सिंपल म्यूचुअल फंड आपने खरीदा हुआ है?
हाँ, सिंपल म्यूचुअल फंड है जो टैक्स सेविंग से जुड़ा हुआ है।
नहीं है, ठीक है, चलिए समझ लेते हैं। जिस तरह से ये जो बॉन्ड यील्ड गिर रही है, जिसका एक इंपैक्ट हम एफडी रेट्स पे भी देख रहे हैं, लेकिन क्या कुछ करें, क्या मार्केट के रिटर्न या एसआईपी एक लॉन्ग टर्म में अच्छी स्ट्रेटजी है, या फिर या मिक्स पोर्टफोलियो बनाने की आप सलाह देंगे यहाँ पे?
देखिए, मैं कहूँगा कि एज अ बेनीलाल जी, कभी भी सीधे मार्केट से रिस्क मत लीजिए। पहली बात है, जैसे आपने अभी सौ रुपये वाला एग्जांपल दिया था, मैं उसी पे आता हूँ।
हम्म
अगर आपके पास सौ रुपये हैं सेविंग के, तो आप उसमें से आप मिनिमम कम से कम 40 परसेंट तो आप एफडी में रखिए, 60 परसेंट ही सिर्फ मार्केट में डालिए, क्योंकि मार्केट में जोखिम होता है, अगर मार्केट में डाउनफॉल होता है तो आपके रिटर्न जो हैं वो कम हो सकते हैं। हाँ, लेकिन एक फ़ायदा ये ज़रूर होता है कि आपको एफडी में 6 परसेंट सात परसेंट आपको फिक्स रिटर्न मिल रहा है, लेकिन स्टॉक मार्केट में आपको सिंगल डे पे आपको छः परसेंट का रिटर्न मिल सकता है।
हम्म
तो ये रिस्क होता है, रिस्क रिवॉर्ड को समझते हुए ट्रेड करिए, उससे हिसाब से आप इन्वेस्टमेंट करिए, वो ज़्यादा अच्छा है। दूसरी तरफ मैं आपको एक और भी राय देना चाहूँगा, आपने जिस तरीके से म्यूचुअल फंड में इन्वेस्टमेंट कर रखी है, जब भी किसी म्यूचुअल फंड या फिर एसआईपी में इन्वेस्टमेंट करें, आप पूरी जोखिम को ज़रूर पढ़ लें। और वैसे भी एसआईपी जब भी करते हैं उसमें ज़्यादा फ़ायदा इसलिए देखने को मिलता है क्योंकि हर महीने थोड़ा-थोड़ा पैसा जो है वो एसआईपी में आप इन्वेस्टमेंट करते हैं। तो अगर मार्केट बहुत ऊपर होता है या बहुत नीचे होता है तो आप चूंकि हर जगह पे इन्वेस्टमेंट कर रहे हैं तो आपका जो एवरेज प्राइस है वो अच्छा होता है, जिससे कि मार्केट अगर कभी स्टेबल होता है तो आपका पोर्टफोलियो बहुत लॉस में नहीं जाता। तो एक आपको ये बहुत बड़ा फ़ायदा है।
हम्म
दूसरी तरफ है, मैं कहूँगा कि जिस पर्पस से इन्वेस्टमेंट किया उसका जरूर ध्यान रखें। अगर आप मेडिकल के मेडी मेडिक्लेम उसमें करना चाहते हैं और साथ में टैक्स सेविंग भी करना चाहते हैं और आप तब म्यूचुअल फंड आप खरीदते हैं, उस तरीके के जो आप म्यूचुअल फंड खरीदते हैं उनमें बहुत अच्छे रिटर्न्स नहीं आते हैं। तो अगर आप इन्वेस्टमेंट कर रहे हैं तो ये जरूर जान लें कि आप अपना मेडिकल का के साथ में इन्वेस्टमेंट करना चाहते हैं, मेडिक्लेम भी चाहते हैं, तो उसमें इक्विटी करते हैं तो बहुत ज़्यादा प्रॉफिट आपको नहीं मिलेगा क्योंकि उसमें प्रीमियम चार्ज ज़्यादा होता है। तो आप इन तीनों चीज़ों का ध्यान रखें और मुझे लगता है एसआईपी का प्लान काफ़ी अच्छा है।
जी। तो एसआईपी का प्लान एक तरह से अच्छी रणनीति साबित हो सकता है। चलिए इसी बीच हमारे साथ कृष्णा सेठ जुड़ रहे हैं असम से। कृष्णा जी स्वागत है आपका, सवाल कर सकते हैं आप। कृष्णा जी क्या आप तक मेरी आवाज आ रही है? लगता है संपर्क नहीं हो पा रहा, लेकिन रवि समझना चाहेंगे जिस तरह से हम लोग ने तमाम जो बातें की हैं, लेकिन अगले अगर एक महीने की स्ट्रेटेजी को समझने की कोशिश करें, काफ़ी क्रूशियल है, इलेक्शन भी है, बजट भी है, फेडरल रिजर्व की आपने बात की, मौद्रिक नीति भी है, इस बीच में किस तरह से एक, एक जो इन्वेस्टर है, लॉन्ग टर्म इन्वेस्टर है, उसकी स्ट्रेटेजी क्या कुछ हो, क्या स्टैगर्ड मैनर में खरीदना शुरू करे या फिर अभी वेट एंड वॉच की मुद्रा में बने रहे?
देखिए, इस समय चूंकि अब बजट की रैली काफ़ी हद तक आ चुकी है और मैं समझता हूं कि बजट के बाद शायद थोड़ी प्रॉफिट बुकिंग देखने को मिलेगी।
हम्म।
एक नेगेटिव फैक्टर शायद हो सकता है ये देखने को मिले कि थोड़ी प्रॉफिट बुकिंग में जो करेक्शन है वो थोड़ा बड़ा देखने को मिले। बड़े का मतलब है कि आपको तीन से अगर दस परसेंट की रैली होती तो तीन से साढ़े तीन परसेंट तक का करेक्शन देखने को मिल सकता है, लेकिन वो नए इन्वेस्टर के लिए ज़्यादा अच्छी अपॉर्चुनिटी है कि वो वापस से बाय कर सकता है।
जी। जी। हम्म।
तो मैं समझता हूँ कि अभी फिलहाल अगर आपके पास सौ रुपये हैं तो पच्चीस पैसे का, पच्चीस रुपये का इन्वेस्टमेंट जरूर करें।
ठीक है। चलिए रवि, आपने तमाम स्टॉक्स पे राय शुमारी की, अपनी जानकारी दी, कोई डिस्क्लेमर आपकी तरफ से?
जिन स्टॉक्स में हमने चर्चा करी है ये हमारे यहाँ के क्लाइंट्स को सजेशन गए हैं, लेकिन पर्सनल मेरी या फिर मेरे किसी रिलेटिव की कोई भी पोजीशन नहीं है।
चलिए शुक्रिया रवि, आप शो पर आए, तमाम जो हमारे कॉलर्स हैं उनकी उलझनों को आपने सुलझाया, आपको बहुत बहुत शुक्रिया। चलिए तो आज Market This Week के इस अंक में इतना ही है। अगले सप्ताह फिर आपसे होगी मुलाकात, मुझे दीजिए इजाजत, नमस्कार।